नमस्कार आप देख रहे हैं प्रगती मीडिया देश में कोरोना वायरस संकर्मण के मामले जिस गती से बढ़ रहे हैं ऐसा लगता है लॉकडाउन को एक बार फिर से बढ़ाया जा सकता है 31 माई को लॉकडाउन 4.0 खतम होगा इसके बाद पाचवी बार 14 से 15 दिन के लिए लॉकडाउन बढ़ाने की तैयारी हो सकती है क्या 11 सहरों पर रहेगा सरकार का फोकस इस बार उन्हे 11 सहरों पर फोकस रहेगा जहां अभी कोरोना संकर्मण फैल रहा है देश में कोरोना की मामले बढ़कर अब तक 1.5 लाग के पार जा चुके हैं और इस महामारी से मरने वालों की संख्या भी 4,000 के करीब जा चुकी है इस बीच महाराष्ट, गुजराद, दिल्ली, उत्तरपरदेश, तमिल नाडू, पर्षिम बंगाल में कोरोना की मामले बड़ी संख्या में सामने आ रहे हैं जो सहर सबसे ज़्यादा प्रभावित है उनमें मुंबई, डिल्ली, बैंगलोर, पूने, इंदौर, चेन्नई, एहमदाबाद, जैपूर, सूरत और कॉलकाता है देश में कोरोना के 70% मामले इनी सहरों में हैं वहीं सहरों से निकल कर गावों में पहुचे कुछ प्रवासी, मजदूरों से भी कोरोना और संकर्मन के तमाम मामले सामने आ रहे हैं इससे पहले केंद्र सरकार ने 30 नगर निगमों की सूची बनाई थी जहां 80% कोरोना केस थे सूतरों की माने तो केंद्र सरकार इस बार देश्व्यापी लॉकडाउन करने की बजाए फैसला राज्यों के कंधे पर डालने की तैयारी में है लॉकडाउन 4.0 में भी सरकार ने रैड औरेंज ग्रीन कंटेंट्मेंट एरिया तैय करने की जिम्मेदारी दे दी थी यह दाइरा अब और बढ़ाने की बात हो रही है कुछ गति विदियो पर अभी भी लागू हो सकती है पाबंदिया लॉकडाउन 5.0 अगला अगर लागू किया गया तो कई गति विदियो को रियायत मिल सकती है लेकिन होटल, सिनेमा हॉल, पार्क, स्कूल कालेज, कोचिंग सेंटर, साधी विवा, जलसा, जुलूस और भीडबाड़ वाले कारेकरमों पर अभी भी पाबंदिया बनी रह सकती है नमस्कार